नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी भर्तियों के लिए जो डाटा करेक्ट किया है, इसका कच्चा चिट्ठा सामने आ गया है। फादरलेस के कितने कैंडिडेटों ने अंक छोड़े हैं, इसके अलावा कौन-कौन कैंडिडेट की कहां-कहां गलती ठीक की गई है, पूरी इन्फॉर्मेशन विस्तार से बताई जाएगी। और ग्रुप छप्पन सत्तावन का कब एग्जाम होगा, इसके अलावा पीएमटी कब होगा, पूरी जानकारी साथियों नए डाटा के साथ आपको इस वीडियो में बताई जाएगी, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले साथियों। चलिए देख लीजिए, प्राइवेट संस्थानों या ग्रुप डी का अनुभव प्रमाण पत्र देने वाले 11,205 उम्मीदवारों के अंक कट गए हैं। साथियों, ये न्यूज़ तो कल ही बता दी थी कि ग्रुप डी का जो अनुभव है वो ग्रुप सी में नहीं माना जाएगा, ना ही प्राइवेट संस्थानों का माना जाएगा, लेकिन 11,205 उम्मीदवारों के अंक कटे हैं, यानी कि रिजल्ट में बदलाव होगा। 20,725 उम्मीदवारों का डाटा करेक्ट किया गया है। फादरलेस के 2812 उम्मीदवारों ने अंक छोड़े हैं और 7 ने विधवा के अंक छोड़े हैं, यानी कि साथियों कहीं न कहीं ये कैंडिडेट गलत थे। इनको लग रहा था कि इनका काम बन जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका, क्योंकि फ़िलहाल चेयरमैन भोपाल सिंह जी खदरी हैं और इनकी इस कुर्सी के ऊपर इनके होते हुए ये जो फर्जी कैंडिडेट हैं ये किसी भी हालत में सिलेक्ट नहीं हो सकती, क्योंकि पारदर्शी सिस्टम जो इन्होंने किया है वो साथियों बहुत ही काबिल तारीफ़ है। इसके अलावा जो कैटेगरियां हैं जिनकी गलतियां ठीक की गई हैं, जनरल कैटेगरी के 4399 उम्मीदवारों की कैटेगरी ठीक की गई है, यानी कि साथियों जिसमें एक्स सर्विसमैन कैंडिडेटों की ज़्यादा कैटेगरी प्रॉब्लम बताई जा रही थी, तो इनको ठीक कर लिया गया है। अब चेयरमैन साहब ने कहा है कि अभी तो संबंधित उम्मीदवारों को मैसेज किया जाएगा कि उनका स्कोर ठीक कर दिया गया है, वह चेक कर ले। जहां तक सार्वजनिक करने का प्रश्न है उन पर उस पर कानूनी राय ली जाएगी। साथियों अगर कोई दिक्कत नहीं हुई तो यह डाटा सार्वजनिक भी किया जाएगा। दैनिक सवेरा ने कहा कि चूंकि पहले ही 3,59,000 युवाओं का डाटा सार्वजनिक किया जा चुका है और उसी डाटा में 20,725 का डाटा ठीक किया गया है, तो यह भी सार्वजनिक किया जाना चाहिए। इस पर अध्यक्ष ने कहा है कि इस पर कानूनी दृष्टि से ही विचार करने के बाद फैसला लिया जाएगा। इसके अलावा साथियों ग्रुप सी पदों का कट ऑफ जारी होने के बाद अगर किसी को लगे कि उसके नंबर ज़्यादा हैं तो वह क्या प्रोसेस करे, ये भी देखेगा साथियों। यानी कि सीईटी मेंस एग्ज़ाम के लिए कट ऑफ जारी करेगी एचएसएससी। ग्रुप अनुसार लिखित परीक्षा का शेड्यूल जारी करेगा और कैटेगरी अनुसार कट ऑफ भी जारी करेगा। उसके बाद अगर किसी उम्मीदवार को लगे कि उसके कट ऑफ से ज़्यादा अंक है तो उस और उसका नाम लिखित परीक्षा के लिए नहीं आया है तो सबसे पहले वह उस पद के लिए आवश्यक योग्यता को देख ले। यानी कि जैसे उस पद के लिए योग्यता उन्होंने उदाहरण देकर भी बताया है कि एम कॉम में साठ परसेंट अंक चाहिए उस पद के लिए, और अगर कैंडिडेट का सीईटी स्कोर कट ऑफ से ज़्यादा है मगर उसका नाम नहीं आया है तो वह सबसे पहले तो यह देखे कि योग्यता एम कॉम साठ फीसदी अंकों से पास है। अगर पास है तो और उसका नाम नहीं आया है तो साथियों वह एचएसएससी से संपर्क करे, और अगर उसकी साठ परसेंट ही नहीं है एम कॉम में योग्यता तो फिर वो उसका नाम आएगा भी नहीं, क्योंकि वो योग्यता ही कंप्लीट नहीं कर रहा है। तो ये जानकारियाँ हैं बेसिक, जो कि पहले कैंडिडेट देखे उसके बाद एसएससी ऑफिस पहुंचे। इसके अलावा ग्रुप डी भर्ती में तेरह लाख चौरासी हज़ार युवाओं ने पंजीकरण कराया है। इसमें से लगभग दो लाख ने दोबारा फॉर्म भरे हुए हैं, यानी कि वास्तव में ग्यारह लाख चौरासी हज़ार उम्मीदवार हैं। उन्होंने बताया है कि एनटीए को आयोग ने पत्र लिख दिया है, सितंबर 2023 में सीईटी कराने के लिए तारीख तय कर दी जाए। अब साथियों तारीख तो एनटीए को करना है कि कब वो की वो तारीख डिसाइड करते हैं और कब एग्ज़ाम होगा। अगर उम्मीदवार ऑप्शन नहीं दे पाया तो वह यानी कि साथियों टीजीटी कैटेगरी के लिए पदों का रिजल्ट 15 सितंबर तक जारी कर दिया जाएगा। अधिकतम रिजल्ट अगस्त में जारी कर दिए जाएंगे और ये 16 अगस्त के बाद जारी होना शुरू हो जाएंगे। साथियों टीजीटी भर्ती के ज़्यादातर रिजल्ट हैं वो अगस्त में जारी कर दिए जाएंगे, बचे हुए रिजल्ट हैं वो 15 सितंबर तक जारी हो जाएंगे। आप ये देख लीजिए साथियों, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी के पदों पर जो छप्पन और सत्तावन ग्रुप है उनकी परीक्षा 12 और 13 अगस्त को संभावित है। यानी कि साथियों संभावित है, फिक्स ऑफिशियल नोटिस आने के बाद होगा, लेकिन ये कंफर्म मानिएगा कि आपका जो एग्ज़ाम है वो अगस्त महीने में होने वाला है। जैसा कि हम बोल रहे थे अगस्त की फर्स्ट वीक से आपका जो एग्ज़ाम है वो करवाया जा सकता है। तो ये साथियों एचएसएससी ने अभी संभावित है, फिक्स 12 और 13 भी नहीं किया गया है, फिक्स 5 और 6 भी नहीं किया गया है। कितना करेंगे वो ये ज़रूर कन्फर्म मानिएगा कि अगस्त में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। ग्रुप छप्पन सत्तावन में साढ़े पाँच से छः गुना तक सीईटी पास उम्मीदवार परीक्षा देंगे। यानी कि साथियों हमने कल शाम को वीडियो बनाया था, उसमें ही आपको बता दिया था कि कम से कम पाँच छः गुना कैंडिडेटों को एचएसएससी बुलाएगी चार गुना वाले फॉर्मूले से ही। ये देख सकते हैं, चेयरमैन साहब ने कहा है कि ग्रुप छप्पन में तीस से बत्तीस हज़ार और ग्रुप सत्तावन में बत्तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार उम्मीदवार परीक्षा देने के लिए बैठ सकते हैं। और आयोग ने फैसला लिया है कि अगर कट ऑफ तिहत्तर पॉइंट छः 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 है, यानी कि तिहत्तर से ऊपर है साथियों पॉइंट में कट ऑफ, तो वो तिहत्तर से ऊपर वाले सभी उम्मीदवारों को एग्ज़ाम में बुलाया जाएगा। इसके अलावा तिहत्तर वाले सभी उम्मीदवारों को तो बुलाया ही जाएगा, इसलिए यह संख्या यानी कि साथियों इसी कारण ही ऐसा प्रोसेस अपनाया जा रहा है कि साढ़े पाँच से छः गुना तक कैंडिडेट पहुंच जाएंगे। पीएमटी है साथियों वो एक से तीन अगस्त के बीच शुरू होगा। पच्चीस जुलाई तक इसका शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और कट ऑफ में भी बदलाव होगा, क्योंकि साथियों जब इसमें जो रिजल्ट ही चेंज कर दिया गया है तो कट ऑफ में बदलाव लाजमी है। सभी ग्रुपों का शेड्यूल अगस्त के पहले सप्ताह में जारी होगा। यानी कि साथियों जो बात हम कह रहे थे कल शाम से कि अगस्त का पहला सप्ताह महत्वपूर्ण रहेगा, तो देख लीजिएगा पंद्रह सितंबर तक परीक्षाएं आयोजित करा ली जाएंगी। शेड्यूल कब तक जारी होगा, कब तक परीक्षाएं पूरी करवाई जाएंगी, तो इसके बारे में चेयरमैन साहब ने कहा है कि सभी ग्रुपों का शेड्यूल अगस्त के पहला सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा। और उन्होंने बताया है कि आयोग का प्रयास है कि पंद्रह सितंबर तक सभी ग्रुपों की लिखित परीक्षाएं आयोजित करा ली जाएं और इन ग्रुपों की कट ऑफ भी साथ साथ जारी करेंगे, यानी कि कट ऑफ भी जारी की जाएगी। पूरा कच्चा चिट्ठा आपके सामने होगा साथियों। एसएससी डिटेल रिजल्ट भी जारी कर रही है, कट ऑफ भी जारी कर रही है, जो जो युवाओं की मांग है साथियों सब तो कर रही है, फिर भी युवा क्यों मुद्दा बनाते हैं ये समझ नहीं आ रहा। हाँ, जो एग्ज़ाम लेट है वो भी अब जल्दी ही कराने की ये घोषणा हो चुकी है। आज दिन का वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, इसलिए दिन में वीडियो ज़रूर देखें साथियों। ऐसे ही और भर्तियों से रिलेटेड जानकारी के लिए चैनल के साथ बने रहें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।